नंबर देखते हैं, कह रहा है कि BE और CF एक त्रिभुज ABC के दो बराबर शीर्षलंब है। अच्छा, एक त्रिभुज हम लोग ले लेते हैं, इसका नाम यहाँ पे देते हैं A B C, ठीक है। शीर्ष लंब खींचने हैं हमें, एक BE है इस पे लंब हो जाएगा और दूसरा आपका CF हो जाएगा, यहाँ से हम लोग खींच देते हैं इस पे। चलिए, तो ये दो आपके शीर्ष लंब दिए गए हैं, BE और ये आपका CF, ये दोनों एक दूसरे के बराबर कह रहा है। और RHS सर्वांगसमता नियम का प्रयोग करते हुए हमें दिखाना है कि ये त्रिभुज ABC एक समद्विबाहु त्रिभुज है। चलिए देखते हैं, दिया है, क्या दिया हुआ है, त्रिभुज ABC में क्या दिया है कि BE लंब है, ये शीर्ष लंब BE AC पे लंब है और CF जो शीर्ष लंब है AB पे लंब है, और ये दोनों शीर्ष लंब, दोनों शीर्ष लंब क्या है, बराबर है, ठीक है। यहाँ पर यानी कि BE जो है ना CF के बराबर दिया, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें कि त्रिभुज ABC एक समद्विबाहु त्रिभुज है, एक समद्विबाहु त्रिभुज है, यह हमें दिखाना है, समद्विबाहु त्रिभुज दिखाना है यहाँ पे। चलिए, तो अभी हम लोग इसका प्रमाण देखते हैं। तो हम लोग यहाँ पर दो त्रिभुज लेते हैं, त्रिभुज BCF तथा दूसरा त्रिभुज ले लेते हैं। देखो पहला BCF और दूसरा त्रिभुज हो जाएगा CBE, इन दोनों में CBE, BCF और CBE में। तो पहला हो जाएगा एंगल BFC बराबर में दूसरा एंगल CEB, प्रत्येक 90 हो जाएगा, है ना, प्रत्येक 90 हो जाएगा लंब होने के कारण, ये लंब है ना जी इस पे और ये इस पे लंब है, तो यहाँ देख लो BFC और CEB ये दोनों 90 90 हो जाएंगे। अच्छा दूसरा BC बराबर BC हो जाएगा, दोनों में है उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ हो जाएगा। और तीसरा क्या हो जाएगा यहां से, तो तीसरा हो जाएगा आपका ये जो शीर्ष लंब बराबर दिए गए हैं कि आपका यह बी BC जो है ना, BE जो है ना CF के इक्वल है, तो इसमें इस त्रिभुज का भाग है आपका CF, तो यहाँ पे इसमें CF लिख देंगे और इधर क्या लिख देंगे BE। तो ये आपके पास दिया हुआ है बी CF के बराबर दिया हुआ है। तो त्रिभुज BCF सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज CBE के, RHS से हो जाएगा ना, तो RHS से ये सर्वांगसम हो गया, RHS सर्वांगसमता से, ठीक है। तो जब ये सर्वांगसम हो गया तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं कि एंगल B जो होगा एंगल C के बराबर हो जाएगा, ठीक है, एंगल B होगा एंगल C के बराबर हो जाएगा CPCT से। और जब दो कोण यह एंगल B यह एंगल C के बराबर हो गया तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि त्रिभुज ABC एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। चलिए एक और छोटा सा क्वेश्चन है उसको देख। पांच नंबर क्वेश्चन।